नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि अभी सावन महीना चल रहा है, सावन भादों बरसात भी चलेगा, तो शिव पूजन के साथ साथ आप भी स्वस्थ रहें उसका भी उपाय बताऊंगी। जिनका विवाह हुआ है इस साल, वो सोलह सोमवार का भी व्रत कर सकती हैं, लेकिन ध्यान देंगी कि सोलह सोमवार के एक दिन पहले या एक दिन बाद में कोई भी व्रत न पड़े, तभी सोलह सोमवार का व्रत करें। ज़रूरी नहीं है कि सोलह सोमवार का व्रत अभी सावन से ही शुरू करें। जैसे मान लीजिए आपको करवा चौथ रहना है, आपको तीजा रहना है, या आपको हरियाली तीज रहनी है, कुछ भी व्रत रहना है, तो आप उसको करने के बाद यानी कि साल जो आपका विवाह हुआ है उसके अंदर ही सोलह सोमवार का व्रत आप कभी भी कर सकती हैं। तो शिव जी के पूजन के साथ साथ आप स्वस्थ कैसे रहें, आपके घर परिवार वाले स्वस्थ कैसे रहें, आगे वो भी बताएंगे कि आपको क्या करके स्वस्थ रहना है। एक वीडियो में आपको दी हूँ कि क्या नहीं करना चाहिए, उससे स्वस्थ रहेंगे। अब आपको दूसरा वीडियो दूंगी कि क्या करके आप स्वस्थ रह सकते हैं। शिव जी का आशीर्वाद भी लेकर आप स्वस्थ रह सकते हैं। घरेलू जो उपाय हैं जो इस जगत में आदमी प्रत्यक्ष में कर रहा है, उसको भी क्या करके स्वस्थ रह सकते हैं ये भी दूंगी। सोलह सोमवार का नियम होता है कि सोलह सोमवार का जो व्रत होता है ये किसी भी तरीके से छोड़ा नहीं जाता। अगर आप बीच में छोड़ दिए तो एक खंडित माना जाएगा, चाहे वो सूतक हो, पातक हो या माहवारी का दिक्कत हो, किसी भी स्थिति में सोलह सोमवार का व्रत करना ही है, भले आप पूजा न कर सकें। इसीलिए उद्यापन का विधि दिया गया है। उद्यापन इसीलिए किया जाता है कि जब हम व्रत पूरा कर लें तो जो भी अधिकता या निम्नता हुई है उसको ठीक करने के लिए उद्यापन में सभी मंत्र, जाप, रुद्राभिषेक या जिस भी देवी देवता का पूजा होता है, दान पुण्य से उसको भरपाई कर दिया जाता है। तो पूरा आपका जो, जैसे मान लीजिए सोलह सोमवार में आप कहीं यात्रा में हैं तो व्रत तो आपको करना पड़ेगा, भले आप पूजा न करें, तो पूजा नहीं करें तो इसीलिए जाप का महत्व है कि जब आप उद्यापन करवाएंगी तो सवा लाख जाप करा के रुद्राभिषेक कराना, तो वो जो आप पूजा जो आपका छूटा हुआ है एक दो सोमवार का, वो उसी में पूरा हो जाता है जप से। तो इसीलिए उद्यापन के समय जप, रुद्राभिषेक, दान, ब्राह्मण भोजन जब कराते हैं तो सारी कमियां पूरी हो जाती हैं, व्रत का आपको पूरा फल मिलता है। तो आपको ये बताइए, जितनी सुहागने हैं ये ध्यान रखें, जब भी सोलह सोमवार करें तो उसके एक दिन आगे या पीछे कोई भी व्रत और न रहे या और व्रत कोई न उठाएं। आप सोलह सोमवार पूरा कर लें, उद्यापन कर लें, फिर व्रत को करें। अब मैं आपको बताऊंगी कि इस मौसमी बीमारियों से कैसे आप बचे रहें सावन और भादों में जो चल रही हैं, तो आप क्या करें। सबसे पहले आप स्वस्थ रहने के लिए सुबह जल्दी उठें और शाम को पाँच बजे से पहले भोजन कर लें। भोजन गरिष्ठ नहीं होना चाहिए।
और भुना हुआ चीज़, जैसे मैं पिछले वीडियो में बोली हूँ कि अंकुरित अनाज नहीं खाना है, तो ज़्यादा ज़्यादा भुना हुआ चीज़ खाएं। भुना हुआ अनाज, जैसे अभी बहुतायत भुट्टा मिल रहा है, मक्का, हम तो ले लेते हैं और घर में भून के खाते हैं, उसमें नींबू वगैरह, काला नमक वगैरह लगा के खाएं, काफ़ी हेल्दी होता है, काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक होता है। वैसे पॉपकॉर्न यानी जो उसका लावा होता है वो भी आप खा सकते हैं, वो बाजार से भी खरीद सकते हैं। उसके अलावा सत अनाजा, सत अनाजा में क्या होता है, चना, मटर, मूंग, गेहूं, ये सभी चीज़ें होती हैं जो आप घर पर भून के, जैसे हम लोग बचपन में जब चूल्हा में खाना बनता था तो राख में हम लोग उसको भून के खाते थे, चना को बहुत स्वादिष्ट आता था। तो ये सब बहुत सारी बीमारियों से आपको बचाएगा। तो जैसे भुना हुआ चना मार्केट में भी मिलता है, आप उसको भी लेकर खा सकते हैं नाश्ते में थोड़ा-थोड़ा करके चना को आप खा सकते हैं। जैसे गेहूं हुआ या मटर हुआ और तमाम चीज़ें जो नहीं मिले वो घर में भी थोड़ा सा रेती में आप भून के रख सकती हैं और खा सकती हैं, नाश्ता में बच्चों को भी दे सकती हैं। खूब अच्छी तरह चबा के खाने से आपका दांत भी मजबूत होगा, आपकी पाचन शक्ति भी बनी रहेगी और जो मौसमी बीमारियां हैं वायरल वगैरह से, सर्दी जुकाम बुखार से बचे रहेंगे। पिछले वीडियो में मना करी हूँ कि दूध, दही, रायता, दही बड़ा, उड़द, तमाम चीज़ें नहीं खाना चाहिए, लेकिन दूध एक ऐसा चीज़ है कि उसको पीना ही पड़ता है। जैसे बच्चे हैं, बूढ़े हैं या बीमार हैं तो दवाइयों में दूध लगता है क्योंकि दवाइयाँ काफ़ी गर्म होती हैं। तो ऐसी स्थिति में आप दूध अगर आपको पीना है तो आप क्या करेंगे, दूध में एक चम्मच हल्दी मिला लेंगे, एक गिलास दूध में, यानी कि 250 ग्राम दूध रहेगा जैसे एक गिलास, तो उसमें आप छपछपा एक चम्मच हल्दी मिला लें। जैसे दूध पाउडर का जो चम्मच है वो आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला के गुनगुना दूध आप पी सकती हैं, उसमें कोई दोष नहीं है। सब्जियों में आप कौन सी सब्जी खाएं, जैसे तमाम गरिष्ठ सब्जियां इनको ना खाएं, टिंडा, लौकी, तरोई, नेनुआ, जैसे हम छत्तीसगढ़ में डोड़का बोलते हैं, हमारे यूपी में नेनुआ बोलते हैं, वो सब्जियां खाएं। इन सब्जियों को खाएं। पत्ते वाली सब्जियों को आपको नहीं खाना है। टमाटर, टमाटर है उसको भी खा सकते हैं आप। जो तमाम और चीज़ें जैसे बिना मौसम के, जैसे गाजर वगैरह है, अभी आप उसको ना खाएं। सलाद कम से कम खाएं या तुरंत कटा हुआ सलाद खाएं। मूली भी नहीं खाना चाहिए सर्दियों में, अभी जो मौसम चल रहा है इसमें मूली ना खाएं। इन सब सब्जियों को आप, परवल वगैरह सब्जी काफ़ी सुपाच्य होता है, इनको बनाएं और बिना फ्रिज में रखें, यानी ऐसे आप दोपहर में बनाएं तो फ्रिज में ना रखें, बिना फ्रिज में रखें। दोनों टाइम ताज़ी सब्जियां बनाएं और खाएं। पतली पतली रोटियां बनाएं। जैसे मैं पहले भी एक वीडियो दे चुकी हूँ कि घर में जो घर का आटा होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, उसमें प्रिजर्वेटिव वगैरह नहीं डला हुआ होता है, उसमें चना और कुछ कुछ चीज़ें डाल के आप पिसवाएं, उसको खाएं। बेसन का, सूजी का, आटे का बच्चों के लिए, घर के लिए नाश्ता में हलवा बना सकती हैं या उपमा बना सकती हैं। कभी भी जो डबल रोटी वगैरह अभी का है आप इनको मत खाएं और न खिलाएं। थोड़ा सा आप समय निकालें कि बच्चों के लिए घर का पोहा बना दें, घर का उपमा बना दें, हलवा बना दें, मीठा खाने का मन है तो, बाहर की मिठाइयाँ ना खाएं, घर में बेसन वगैरह, जब आटे की ही मिठाई सही लेकिन घर में बनाएं, बहुत स्वादिष्ट बनती है आटे की भी मिठाई, बेसन की मिठाई शुद्ध घी में बनाएं, उससे आपका स्वास्थ्य बना रहेगा। जो पुराने परंपरा के जो भोजन थे वो लोग भूल गए और नया नया पिज्ज़ा, बर्गर और तमाम चीज़ें क्या क्या हैं वो उन सब चीज़ों को खाने लगे, बीमारियां बढ़ने लगी, बच्चों को चश्मा लगने लगा, बाल सफ़ेद होने लगा, कान में मशीन लगने लगी। ये सब खाने पीने से हो रहे हैं। पुराने भोजन को जैसे बच्चा जब ज्यों ज्यों बड़ा होता है, माँ बाप जैसी आदत बच्चों में डालेंगे, बच्चा वही भोजन खाएगा, वैसा ही बोलेगा, वैसा ही उसका संस्कार होगा। जैसे हम लोग बचपन में क्या करते, बुकनी आती थी, हम एक वीडियो भी डाले हैं बुकनी के, हल्दी सौंठ वगैरह काला नमक वगैरह डाल के बनाते हैं। तो इस मौसम में ताज़ी रोटी बना लें गेहूं की, और घर का घी हो लगा लें, उसमें बुकनी डाल लें और अच्छे से लगा लें और चाय के साथ उसको खाएं, खुद खाएं, बच्चों को खिलाएं, बूढ़ों को खिलाएं। क्या जो हल्दी होती है, जो सौंठ होता है, इस समय कई बीमारियों से आपको बचाएंगे। सठौरा भी आप बना सकते हैं, हमारे वीडियो में यूट्यूब में डाला है सठौरा, वो भी बना के आप इस मौसम में खा सकते हैं। जो कमज़ोर हैं, जो बीमार हैं, वो भी खा सकते हैं, स्वस्थ हो जाएंगे। बुकनी मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि जो हल्दी होती है ये काफ़ी एंटीबायोटिक, काफ़ी स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। जैसे हल्दी दूध में डाल के बता दी कि आप दूध पी सकते हैं, वैसे हल्दी का बुकनी सौंठ वगैरह डाल के बनाते हैं, उसको आप रोटी में लगा के खा सकते हैं। चावल में भी खाते हैं डाल के, घी डाल लो, जैसे बहुत सारे का पसंद होता है कि घी चावल नमक खाते हैं, तो घी चावल नमक की जगह बुकनी डालें क्योंकि उसमें नमक डाला रहता है, ये भी खा सकते हैं, स्वास्थ्यवर्धक होता है। उसी प्रकार से जैसे कि बरसात समय चल रहा है तो हफ्ता में चार दिन में छः दिन में धूप निकलती है, तो उससे क्या करें, जो बिस्तर है, चादर है, तकिया है या गद्दा ज़्यादा भारी नहीं है तो सब छत पर धूप दिखा दें, उससे भी कई बीमारियों से आप बचे रहोगे। तकिया वगैरह का खोल हफ्ता में कम से कम दो बार धोएं, चादर हफ्ता में एक बार धो लें। और जो रोज़ के कपड़े हैं, जैसे अंदर के जो कपड़े हैं मोटे, जैसे अंडरवियर वगैरह हैं, वो सब जब पंखे में ऐसे ही घर में सुखाते हैं तो उसमें बदबू आने लगती है, अच्छी तरह से सूखता नहीं है। जब भी धूप निकले इन सब कपड़ों को धूप दिखाएं, रोज़ के पहनने वाले कपड़े को धूप दिखाएं। बहुत सारे लोगों को मैं देखी हूँ शहरों में भी, देहातों में तो नहीं, देहातों में बड़ी बड़ी खिड़कियाँ रहती है, वेंटिलेशन की काफ़ी व्यवस्था रहती है। तमाम मैं शहरों में देखी हूँ, कुछ तो डर के मारा हमेशा खिड़की दरवाज़ा बंद किए रहते हैं कि रोड में घर है या कहीं आसपास में काम चल रहा है तो कोई देखे ना कुछ भी। तो मैं ये देखी हूँ कि जिनके घर में खिड़की और दरवाजे चौबीसों घंटा बंद रहते हैं, हवा का या सूर्य की रोशनी घर में आती जाती नहीं है, वो लोग काफ़ी डिप्रेशन के शिकार हैं। आप अगर इस चीज़ को नहीं समझ रहे हैं तो आप इस चीज़ को करके देखें, या जिनके घर में खिड़की दरवाज़ा हमेशा बंद रहता है। पहले गांव में क्या होता था, चारों तरफ से बंद रहता था, लेकिन बीच में आंगन रहता था, बड़ा सा आंगन, जिसमें बहुएं, बेटियां, पुत्र वधुएं अपना बाल सुखा सकें, बाहर के लोग ना देख सकें, बाल सुखा सकें, कपड़ा सुखा सकें, अनाज सुखा सके, इतना बड़ा आंगन रखा जाता था, अनाज वगैरह सुखा सकें, धूप ले सकें, वहाँ लेट सकें और बाहर के लोग भी न देखें। इसीलिए सब पुराने जो हमारे पूर्वज हैं व्यवस्था रखे थे कि घर के अंदर रहते हुए भी सभी काम हो जाए, सभी स्वस्थ रहें। अभी क्या है, इतना जगह नहीं है, आंगन छोड़ते नहीं हैं, आगे पीछे जो थोड़ा थोड़ा छोटा बहुत आंगन है या छत है उसमें जाते नहीं हैं, घर में हमेशा बंद रहते हैं, एसी के कमरे में रहेंगे, बाहर की हवा लगती नहीं, बीस ठो उनको डिप्रेशन हुआ रहता है, बस वही मोबाइल चलाएंगे या जो भी करेंगे। तो मेरा ये सिर्फ कहना है कि ये भी स्वास्थ्य से संबंधित ही है। जिनका घर हमेशा बंद रहता है, खिड़की दरवाजे बंद रहते हैं, बाहर की हवा नहीं आती है, बाहर के सूर्य की रोशनी नहीं आती है, वो डिप्रेशन के शिकार होने के साथ साथ कई रोगों के शिकार हो रहे हैं, कई उनको रोग हो रहे हैं, जीने का मन नहीं करता है, किसी चीज़ में खुशी ढूंढने पर भी नहीं मिलते। पहले हम लोग छोटे-छोटी चीज़ों में खुशी ढूंढते थे कि अभी रक्षाबंधन आएगा तो हम राखी बांधेंगे तो पैसा मिलेगा, फिर तीजा का वहाँ मेला लगता था हमारे गांव में, फिर हम वहाँ जाएंगे, फिर नाग पंचमी में हम जरई उगाएंगे जो भुजली बोलते हैं यहाँ पर, कजरी मनाएंगे। बहुत सारे छोटे-छोटे खुशियों को हम लोग एंजॉय करते थे, जीते थे। लेकिन आज ब्रह्मा जी भी उतर के आए तो बच्चे खुश नहीं होते हैं, उनको कुछ अच्छा ही नहीं लगता, जीने का मन नहीं करता। तो ये सब माहौल में उनको रखा जा रहा है, ये सब चीज़ों को खिलाया जा रहा है, जो कि 80 साल में भी जिनको रोग नहीं होता था, जिन पहले के बूढ़ों को, आज के 25 से 28 साल के बच्चों को सारे रोगों से ग्रस्त हैं इन्हीं कारण से। तो मैं बता रही हूँ कि आप अगर घर बनवाने जा रहे हैं तो आप ध्यान रखें कि सूर्य की रोशनी आपके घर में आ सके, हवा आ सके, वेंटिलेशन का काफ़ी अच्छा व्यवस्था हो, तो बच्चे आगे स्वस्थ रहेंगे। सावन भादों के महीने में तो मैं आपको बता ही रही हूँ, लेकिन ये बहुत ही रहस्य की बात बता रही हूँ कि आपके घर में देख लें, किसी के घर में भी जो हमेशा बंद पड़े रहते हैं वो काफ़ी डिप्रेशन में, काफ़ी रोगग्रस्त रहते हैं। तो आप सभी लोग स्वस्थ, सुखी, संपन्न रहें। हमारे Asan Zindagi चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे जितने भी पर्व आ रहे हैं सभी पर्वों को आपको वीडियो समय से मिलता रहे और आप प्रसन्नता के साथ, स्वस्थ रहने के साथ हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi। तब तक के लिए नमस्कार।